Okto app के माध्यम से आप फ्यूचर्स ट्रेडिंग कर सकते हैं, स्वैप कर सकते हैं टोकन को एक चेन से दूसरे चेन पर। आप यहाँ पर क्रिप्टो को स्टेकिंग कर सकते हैं, क्रिप्टो डिपॉजिट कर सकते हैं, विड्रॉल कर सकते हैं। इवन आप यहाँ पर स्पॉट ट्रेडिंग भी कर सकते हैं और आप यहाँ पर अगर चाहें तो मीम टोकन्स को भी बाई कर सकते हैं, वो भी बेस चेन पर। इवन अगर आप डीफाई प्रोजेक्ट या गेमिंग प्रोजेक्ट या Binance लॉन्च पूल या लॉन्च पैड आप बोल सकते हैं, वहां पर प्रोजेक्ट आते हैं या मीम टोकन्स आते हैं, वहां पर अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाते हैं। जस्ट अगर आप उन पर क्लिक करेंगे तो पर्टिकुलर उसी एरिया के जो टोकन्स है वो आपको दिखाई देंगे। सो अगर आपको पता भी नहीं है तो डायरेक्टली आपको वहां पर लिस्ट दिखाई देती है। इसके अलावा Okto वॉलेट पर आपको केवाईसी करने की आवश्यकता नहीं है और पूरा कंट्रोल आपके पास है, आपके वॉलेट का, आपके फंड्स का, क्योंकि Okto वॉलेट पूरी तरीके से डिसेंट्रलाइज है। अब समझते हैं कि कैसे आपको एक नया अकाउंट बनाना है Okto app पर। सो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करेंगे ऑटोमेटिक आपको ऐप स्टोर पर या प्ले स्टोर पर रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा, जो भी आप मोबाइल फोन यूज करते होंगे उसके अनुसार। जैसे ही आप Okto वॉलेट को ओपन करेंगे कुछ इस प्रकार का फर्स्ट लुक आपको दिखाई देगा। आप यहाँ पर तीन प्रकार से जो Okto वॉलेट है उस पर अकाउंट बना सकते हैं या लॉगिन कर सकते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है कि आप किसी भी डिसेंट्रलाइज वॉलेट का जो की है उसको इंपोर्ट कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है कि आप ईमेल आईडी को यूज करके अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। और तीसरा ऑप्शन है कि अगर आप CoinDCX exchange के यूजर हैं तो आप डायरेक्टली CoinDCX exchange को भी यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। पहला जो ऑप्शन है इंपोर्ट वाला वॉलेट का, वो मैंने पहले ही एक्सप्लेन कर दिया है। अगर आप वॉलेट को इंपोर्ट करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं उसके ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। लेकिन अगर आप पहले से CoinDCX exchange को यूज कर रहे हैं और आप अपने CoinDCX exchange को कनेक्ट करना चाहते हैं okta app के साथ में और एक नया अकाउंट बनाना चाहते हैं तो कुछ आसान से स्टेप आपको फॉलो करने होंगे। आपको यहाँ पर CoinDCX वाला जो ऑप्शन मिल रहा है इसके ऊपर क्लिक करना होगा। उसके बाद में अगर आपने पहले से CoinDCX app को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर रखा है तो उस कंडीशन में आपको ऐप इंस्टॉल करने के लिए नहीं बोला जाएगा, बट अगर नहीं कर रखा है तो आपको यहाँ इंस्टॉल ऐप पर क्लिक करना होगा। उसके बाद में जो CoinDCX का ऐप है वो आपको इंस्टॉल कर लेना है। जैसे ही CoinDCX app open करेंगे फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा। आपको यहाँ पर ऊपर ऑप्शन मिलेगा स्किप का, आप स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको ऊपर ही लॉगिन एंड Create Account का ऑप्शन मिल जाएगा, आप लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में जो भी आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है, पासवर्ड है CoinDCX exchange का, अगर आपने CoinDCX proper account बनाया था तो सेम आप अपनी ईमेल आईडी पासवर्ड को यूज करके अकाउंट को लॉगिन कर लेंगे CoinDCX app पर। उसके बाद में आपको वापस से CoinDCX वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। थोड़ी देर आपको वेट करना होगा, ऑटोमेटिक आपका CoinDCX का ऐप ओपन हो जाएगा। उसके बाद में आपको कुछ इस प्रकार का पॉपअप दिखाई देगा जहां पे लिखा होगा continue to Okta using your CoinDCX ID, जो भी आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होगा वो आपको दिखाई देगा। इसके अलावा अगर आप टर्म्स एंड कंडीशन को पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा। अगर आप नहीं पढ़ना चाहते हैं तो आपको कंटिन्यू टू ओक्टा का ऑप्शन मिलेगा, जस्ट आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको थोड़ी देर वेट करना होगा। आपसे बोला जाएगा कि आप सिक्स डिजिट का एक पिन बना लीजिए। आप जब भी अपने वॉलेट को ओपन करेंगे तो आपको इस पिन की जरूरत पड़ने वाली है। तो फॉर एग्जाम्पल मैं डेमो के लिए यहाँ कुछ भी पिन बना लेता हूँ। अब आपने फिलहाल जो पिन प्रोवाइड करवाए हैं वो वापस से आपको कंफर्म करने होंगे। सो वापस से मैं अपना पिन यहाँ कंफर्म कर देता हूँ। जैसे आपके पिन कंफर्म हो जाएंगे तो आप अपने फेस आईडी को यहाँ पर अनेबल कर सकते हैं। मैं ओके पे क्लिक करूंगा। जैसे मैं ओके पे क्लिक करूंगा तो फेस आईडी को डिटेक्ट करेगा। उसके बाद में आपको थोड़ी देर वेट करना होगा। आपका जो वॉलेट है वो क्रिएट किया जाएगा। इसमें फाइव टू टेन सेकेंड लग सकते हैं, सो आपको वेट करना होगा। उसके बाद में आपको लिखा आएगा कि आपका जो वॉलेट है वो क्रिएट हो चुका है। उसके बाद में okto app का फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको देखने के लिए मिलता है, यानी कि अब आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। लेकिन अभी भी एक काम पेंडिंग है आपका, सो उसको कंप्लीट करने के लिए आपको यहाँ पर यूजर का लोगो मिलेगा ऊपर, जस्ट इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको वॉलेट बैकअप एंड रिकवरी का ऑप्शन मिलेगा, जस्ट आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको थोड़ी देर यहाँ पर वेट करना है। आप देखेंगे कि यहाँ पर गूगल ड्राइव पर मेरी जो की है वो सेव हो चुकी है, लेकिन अभी भी मेरे पास जो रिकवरी फ्रेज है ना वो नहीं है। सो उसको भी आपको सेटअप कर लेना है और अपने पास रखना है। सो आपको यहाँ Okto रिकवरी फ्रेज का ऑप्शन मिलेगा, जस्ट आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद में अगेन आपको यहाँ पर कुछ बेसिक डिटेल बताई जा रही है कि आपके जो फ्रेज है वो किसी के साथ भी शेयर नहीं करने हैं। अगर आपने खो दिए सो आप अपने फंड को खो देंगे, किसी को पता लग गए सो उस कंडीशन में भी आपका जो फंड है वो आप खो दोगे। सो तीनों आपको टिक करने हैं वन बाय वन करके। उसके बाद में आपको ऑप्शन मिलेगा शो रिकवरी फ्रेज का, जस्ट आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपने थोड़ी देर पहले पिन जो सेटअप किया था वो पिन आपको यहाँ डालना होगा। उसके बाद में आपको 12 डिजिट की रिकवरी फ्रेज आपकी स्क्रीन पे दिखाई देंगे। आपको कभी भी किसी के साथ भी, इवन okto app की टीम के साथ भी आपके जो 12 डिजिट के फ्रेज होते हैं वो शेयर नहीं करने हैं या फिर दिखाने नहीं है, सिर्फ ये आपको ही पता होनी चाहिए। मैं वीडियो बना रहा हूँ और वीडियो बनाने के लिए मैं डेमो वॉलेट क्रिएट कर रहा हूँ, इसलिए ये की आपको दिख रही है, अदरवाइज मैं भी आपको ये की नहीं दिखाता। सो आपको ये की नोट डाउन कर लेनी है वन बाई वन करके। ऐसा नहीं है कि फर्स्ट नंबर पे आपका जो भी है, फॉर एग्जाम्पल मेरा सनी है, सो मैंने सनी लिख लिया और नंबर डाला ही नहीं कि ये फर्स्ट नंबर पे था कि सेकंड नंबर पे था। आपको नंबर डालना है कि एक नंबर पे क्या है, दो नंबर पे क्या है, थर्ड नंबर पे क्या है, ऐसे करके आपको 12 डिजिट तक लिख लेने हैं और एक ही जगह नहीं मल्टीपल जगह आप लिख के रखें। जब आप अपनी रिकवरी फ्रेज को नोट डाउन कर लेते हैं उसके बाद में आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद में आपने फिलहाल जो 12 डिजिट के रिकवरी फ्रेज को लिखा है वो आपको फ्रेज यहाँ पर डालना होगा। अब आपको नंबर बाय नंबर डालना है। अब फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि नंबर वन पे है रिंकू, सो मैं रिंकू डाल दूंगा। रिंकू डालने के बाद में मैं एक स्पेस दूंगा। आपको कंप्लीट वर्ड लिखने के बाद में स्पेस देना होगा। पिज्जा मेरा लास्ट वा बारहवां वर्ड है, लेकिन अगर मैं एक स्पेस दूंगा सो कंफर्म का जो ऑप्शन है वो नहीं आ रहा है। सो आपको हमेशा जो बारहवां वर्ड होता है, उसके बाद में स्पेस नहीं रखना है। उसके बाद में आपको कंफर्म करना होगा। जैसे ही आप कंफर्म करेंगे आपका जो रिकवरी फ्रेज होगा वो सेटअप हो जाएगा और ये सेटअप करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब आपका फाइनली जो वॉलेट बनाने का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है।